नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे जो जोसा का राउंड वन का रिजल्ट तो आ गया है, अब उसमें जो Online Reporting है, पूरा डॉक्यूमेंट वगैरह क्या क्या पूरा क्या प्रोसेस वगैरह करना है, पूरा डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ जो पिछले सात पिछले साल एक स्टूडेंट ने एक बहुत बड़ी मिस्टेक करी थी, वो मिस्टेक क्या थी उसको भी वीडियो में आगे बताऊंगा, जिसके कारण उसकी सीट ही कैंसिल कर दी गई थी। तो वो मिस्टेक आप ना करो, उसने मिस्टेक क्या करी थी वो भी आगे बात करेंगे अपन। अभी बात कर लेते हैं कि कैसे आपको क्या अभी जो राउंड वन के बाद क्या what next करना है, आपको करना क्या है इसके आगे। तो देखिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट वगैरह क्या क्या करना है। तो सबसे पहले आप जोसा यहाँ पर जोसा पर सर्च करिए। जोसा सर्च करने के बाद जो पहली लिंक है उस पर आप क्लिक कर दीजिए, ठीक है। इतना प्रोसेस तो आपको आ जाएगा, ठीक है, आप ये कर लेंगे फटाफट। मैं काम की बात करता हूँ कि यहाँ पर आप view seat allotment result round one में क्लिक करिए और यहाँ पर जो भी अपना पासवर्ड वगैरह, एनरोलमेंट नंबर और ये जो कैप्चा मांग रहा है उसको अपन फिल कर देते हैं। तो एस एट जो भी कैप्चा है एल वन नाइन नाइन, ठीक है। ये एक स्टूडेंट का मेरे पास क्रेडेंशियल है, भाई है मेरा वो। तो देखिए उसका यहाँ पर उसका मैंने दो प्रोसेस कंप्लीट कर दिया है। जैसे आपने तो अभी आप, आपने अगर पहली बार खोला है तो आपका ये इनकम्प्लीट इनकम्प्लीट चारों इनकम्प्लीट शो हो रहा होगा, लेकिन ये व्यू सीट अलॉटमेंट ये आपको यही आपकी Online Reporting है, ये आप चारों कंप्लीट कर लेंगे तो हो गई आपकी Online Reporting, बस इतना ईजी काम है, ठीक है। तो देखिए आपको क्या टाइमिंग क्या दिए, मतलब टाइमिंग्स क्या है आपके पास Online Reporting कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। आज से खुल गया, सत्रह से लेकर उन्नीस तारीख तक आपके पास टाइम है, सत्रह अक्टूबर से उन्नीस अक्टूबर। और अगर ये कुछ रिस्पॉन्स मांगते हैं आपसे, ठीक है, तो आपको मतलब अगर मतलब कुछ आपसे कुछ आपके सर्टिफिकेट में कुछ प्रॉब्लम है तो वो इक्कीस तारीख तक आपको अपना उनका मतलब अगर कहाँ से कुछ आता है रिस्पॉन्स तो उसको आपको रिस्पॉन्ड करना है। और फिर इसके बाद फिर राउंड टू है, ठीक है। तो राउंड अभी तो हमको बस इतना ध्यान रखना है कि उन्नीस तारीख से पहले पहले अपना जो भी काम है अपने को सब कंप्लीट कर लेना है। ये जो चारों काम है ना इसको अपने को कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए सबसे पहले क्यों कौन सा काम था, व्यू सीट अलॉटमेंट रिजल्ट। तो इसको देखने के लिए सिंपली आप इस पर क्लिक करिए, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद सिंपली आप इसको देख लेंगे कि हाँ आपको कौन सी सीट अलॉट हुई, तो वो अपने आप ही चेक हो जाएगा। जैसे स्टूडेंट को ये जो ब्रदर है इसको ट्रिपल I T Shri city में कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग अलॉट हुई है। तो इसके बाद फिर आ, वो ये हो गया सीट अलॉटमेंट रिजल्ट हो गया। इसके बाद फिर डाउनलोड्स अलॉटमेंट लेटर, तो इसको भी आप अपना ये जो आपको जो भी आपका जो अलॉटमेंट लेटर है आगे काम आएगा, तो इसको आप डाउनलोड कर लीजिए, ये आगे काम आएगा, ठीक है। तो इसको जो download provisional seat allotment letter है तो इसको आप डाउनलोड कर लीजिए रेफरेंस के लिए, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद फिर आते हैं सबमिटेड विलिंगनेस। तो इस पर आपको जैसे यहाँ तो मैंने कर दिया, लेकिन यहाँ पर कैसे किया है तो उसके लिए मैंने एक लाइव स्ट्रीम करी थी सुबह दस बजे, तो आप देख सकते हो, ठीक है, वो वीडियो भी पड़ी होगी, तो उससे देख सकते हो कैसे किया था मैंने इसको। बहुत सिंपल है, कुछ नहीं, आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन शो हो रहे होंगे, ठीक है, फ्लोट, फ्रीज और स्लाइड शो होंगे। तो उसमें से जैसे आपने चेक कर दिया, जैसे मैंने चेक कर दिया था फ्लोट पे, ठीक है, और पासवर्ड डाला, पासवर्ड डालने के बाद ये जो सीट है मैंने फ्लोट पे डाल दी, ठीक है ना। और फ्रीज, फ्लोट और स्लाइड के लिए एक अलग सी वीडियो बनाई है, ठीक है, इस चैनल पर आपको मिल जाएगी, ठीक है। और इस चैनल का टेलीग्राम Telegram Channel की भी लिंक दे देता हूँ जिसमें अभी इसको अपन रोकते हैं, ठीक है। हाँ, आप देखो क्या है, जितने भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह ना, जो मेडिकल सर्टिफिकेट या फिर जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो आपको इस Telegram Channel पे ये जो बिजनेस रूल निकाला है ऑफिशियल वेबसाइट से, इसमें मैंने डाल दिया है, जो जोसा ने 2020 के लिए बिजनेस रूल निकाला है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। इस Telegram Channel को आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और यहाँ पर भी बहुत काम काम की वीडियो मैं डालता रहता हूँ, जैसे या फ्रीज फ्लोट साइड का अगर ढंग से समझना है तो इस वीडियो को देख लोगे तो और कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो सिंपली Telegram Channel को ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना है, उसके बाद अपन आते हैं, सिंपली आपको क्या करना है, टी डॉट मी, ठीक है, स्लैश शोभित, जो मैं यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ Shobhit Pal, ठीक है, Shobhit Pal Y T, Shobhit Pal Y T, ठीक है, ये आपको सर्च करना है। तो आपको ये वाला जो मेरा Shobhit Pal का जो है Telegram Channel वो आ जाएगा। अब ये पहले टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड कर लेना, ठीक है, जो भी हो फटाफट आप डाउनलोड कर लोगे ऐप को। उसके बाद ये सिंपली जो सर्च में T dot me slash Shobhit Pal Y T search कर लेना। तो उसके बाद ये इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ज्वाइन का आएगा। ज्वाइन बटन करने के बाद ये आप देख सकते हो जो भी ये बिजनेस रूल है ना, बिजनेस रूल के अंदर ही सारी चीज़ें हैं, ठीक है। मेडिकल सर्टिफिकेट का कैसा फॉर्मेट वगैरह होना चाहिए, ठीक है, जैसा अभी खोल के आगे बताऊँगा आपको मैं। अभी अपन बात कर लेते हैं इसके आगे अपने को क्या करना था। तो देखिए ये आपने कर लिया सबमिटेड विलिंगनेस, ठीक है, मतलब आपकी क्या इच्छा है, फ्रीज फ्लोट साइड करना चाहते हो, जो करना चाहते हो आप कर लो। जैसे स्टूडेंट का मैंने फ्लोट पे डाल दिया, ठीक है, फ्लोट मतलब अगर ये चॉइस तो ठीक है, ये चॉइस तो रहेगी, अगर राउंड टू या राउंड अगले राउंड राउंड टू में अगर मुझे को इससे अच्छी वाली ऊपर वाली सीट मिलती है तो वो वाली सीट मिल जाए और वाली सीट रिजेक्ट हो जाए। इसके बाद फिर है तीसरे नंबर पर, सॉरी चौथे नंबर पर अपलोड डॉक्यूमेंट्स, तो ये भी देख लीजिए आप अपलोड डॉक्यूमेंट्स। ये दोनों ऑप्शन आपको तभी खुलेंगे, ये जो है ना अपलोड डॉक्यूमेंट्स और सीट एक्सेप्टेंस फी, जब आप सबमिटेड विलिंगनेस करेंगे तभी आपको ये दो ऑप्शन, ठीक है, इन ऑप्शन पर क्लिक कर पाएंगे। अब यहाँ पर एक लिखा हुआ है proof of place of passing class twelfth, upload any one document whichever is applicable, admit card, class twelfth marksheet, passport. मतलब इनको क्या है कि स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी क्या थी कि आपकी जो क्लास ट्वेल्थ की जो मार्कशीट, जो आपने जहाँ से क्लास ट्वेल्थ किया वही आपका स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी है, तो उसको एज अ प्रूफ के लिए आपको क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट लगेगी, ठीक है। ये admit card, class twelfth marksheet या पासपोर्ट में से आपके पास कुछ भी है, ठीक है, तो वो आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। तो सिंपली आप यहाँ देखिए, जैसे स्टूडेंट के हिसाब से, ठीक है, इस स्टूडेंट के हिसाब से इसको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। आपके हिसाब से कुछ आपको एक दो डॉक्यूमेंट कम हो सकते हैं, एक दो डॉक्यूमेंट ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इस, इस, इस स्टूडेंट को पांच डॉक्यूमेंट टोटल अपलोड करने हैं, ठीक है। जैसे ये क्लास टेंथ का मार्कशीट अपलोड करनी है, क्लास ट्वेल्थ की अपलोड करनी है। अपलोड करना बहुत सिंपल है, ठीक है। इन्होंने फॉर्मेट वगैरह बता दिया, पीडीएफ फॉर्मेट में, जेपीजी फॉर्मेट नहीं है, पीडीएफ फॉर्मेट में आपको अपलोड करना है, ठीक है। और आपको बता दूंगा कैसे पीडीएफ वगैरह बनानी है, वो भी एक वीडियो में बता दूंगा आपको मैं, ठीक है। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अभी बहुत काम की चीज़ें आने वाली इस चैनल पर। इसके बाद मिनिमम साइज़ आपको दस से पाँच सौ के बी के बीच में रखना है, ठीक है। आप ये जो भी ऑन इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं उनको कर लेना और चूज फाइल करके वो पीडीएफ फाइल को अपलोड मार देना है यहाँ पे। इसके बाद फिर ये अपने डॉक्यूमेंट सारे तैयार रखना अपने, ठीक है। ये class tenth, class twelfth marksheet, ठीक है, और ओबीसी कैटेगरी सर्टिफिकेट, जैसे ओबीसी का है, आप जो भी कैटेगरी के हैं, कोई कैटेगरी नहीं है आपकी तो फिर कुछ भी अपलोड नहीं करना है। फिर स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी का प्रूफ आपको देना है, तो स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी का प्रूफ मतलब यही, ये साफ साफ लिखा हुआ है, proof of place of passing twelfth, यही आपका स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी का प्रूफ हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। Upload any document whichever is applicable, तो यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है। तो प्रूफ ऑफ जो आपका प्लेस है वो आपको अपनी क्लास ट्वेल्थ की ही मार्कशीट वापस अपलोड कर देनी है इसमें, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। एक बार इसको मैं और कंफर्म करके बता दूंगा, लेकिन अभी स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी का जो प्रूफ है वो आपको जो अपना ट्वेल्थ की मार्कशीट है उसी को आपको अपलोड करना है, क्योंकि यहाँ साफ साफ एक इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है प्रूफ ऑफ प्लेस का। फिर है मेडिकल सर्टिफिकेट। तो मेडिकल सर्टिफिकेट में आपका जो फॉर्मेट है, ठीक है, फॉर्मेट ध्यान से उसी फॉर्मेट में अपना मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। फॉर्मेट कहाँ मिलेगा आपको, तो जो JoSSA का बिजनेस रूल है ना, ये इस पर मैं क्लिक करके आपको बताता हूँ। थोड़ा सा खुलने में टाइम लेगा, थोड़ा सा आप भी वेट करना, ठीक। ये JoSSA का जो बिजनेस रूल है ये देखो ओपन हो रहा है, इसको अपन जो इस पर इसके पेज नंबर आई थिंक 59 या 60 अपन देख ही लेते हैं, आओ देख ही लेते हैं अपन कि कौन से पेज नंबर पर इसका जो बिजनेस रूल वगैरह है वो है, ठीक है, जो मेडिकल सर्टिफिकेट वगैरह है। तो यहाँ पर आप जैसे 53 पेज नंबर पर आ गए हैं डायरेक्टली, अपन देखते हैं इधर अपन ये तो थे जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने थे, नहीं इसके नीचे ही होगा। आओ नीचे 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 स्क्रॉल करते हैं, नीचे अपन स्क्रॉल करेंगे अपने को मिल जाएगा कि जो अपना मेडिकल सर्टिफिकेट जहाँ लिखा था ना उसका फॉर्मेट कैसा होना चाहिए, ठीक है। आप किसी भी एमबीबीएस डॉक्टर से जाकर उसको बनवा लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, जल्दी से वो बनवा देगा। ओके हाँ, ये देखो ऐसा फॉर्मेट होना चाहिए। पेज नंबर बता देता हूँ, पेज नंबर 61, ठीक है। ये जो आप Telegram Channel ज्वाइन करोगे तो वहाँ पे बिजनेस रूल पड़ा हुआ जो आपको मैंने दिखा, उसी पर क्लिक किया तो पेज नंबर 61 का आप प्रिंट आउट निकाल लेना और किसी भी एमबीबीएस डॉक्टर के पास जाकर आप ये उसकी किसकी सील वगैरह लगेगी, रजिस्ट्रेशन वगैरह लगेगा, तो एमबीबीएस डॉक्टर होना चाहिए, तो वो डॉक्टर के पास जाके अपना ये मेडिकल अपना बनवा लेना, ठीक है। सारी वो ये इसको वो पर्चा दे दोगे ना, वो पूरा बनवा देगा, तुम्हारा चेकअप वेकअप थोड़ा करेगा, उसके बाद पूरा बनवा देगा वो। तो ये हो गया मेडिकल सर्टिफिकेट का भी आपको मैंने बता दिया, ठीक है। यहाँ पर सिंपली अपना मेडिकल सर्टिफिकेट का अपलोड कर लेना, इसको ओपन करते हैं, ठीक है। और सबमिट इन प्रीव्यू पे कर देना। सबमिट इन प्रीव्यू पर करने के बाद सिंपली अगर आप जनरल ओबीसी के हो तो पैंतीस हज़ार रुपये आपको सीट एक्सेप्टेंस फ़ी करनी पड़ेगी, पे करनी पड़ेगी। और अगर आप S C S T category के हो तो आपको पंद्रह हज़ार रुपये फ़ी पे करना पड़ेगा। तो फ़ी पे आप किससे भी कर सकते हो, डेबिट क्रेडिट कार्ड, ठीक है, सबसे हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बहुत ईजी प्रोसेस है, आई थिंक आप लोग सब समझ जाओगे, ठीक है। एक बार मैंने बता दिया कि कोई गलती ना हो। अब जो वो लड़की ने जो मिस्टेक करी थी शुरुआत की वीडियो में मैंने बताया था कि उसने क्या मिस्टेक करी थी, तो देखो उसने क्या मिस्टेक करी थी, उसको फर्स्ट राउंड में कोई सीट अलॉट नहीं हुई, ठीक है, उसने कमी प्रेफरेंस डाली थी तो फर्स्ट राउंड में उसको कोई सीट अलॉट नहीं, तो उसने क्या किया कि कुछ भी नहीं, ठीक है, ना ही कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड किए, 2019 की बात बता रहा हूँ, कुछ भी कुछ भी नहीं किया, ठीक है। और सॉरी उसको कुछ अलॉट हुआ था, सॉरी सॉरी उसको कुछ अलॉट हुआ था, कहीं शायद कुछ अलॉट सीट अलॉट हुई थी, लेकिन उसको वो सीट नहीं चाहिए थी। तो उसने क्या किया, कोई डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं किया, उसने सोचा कि अपने आप में राउंड टू में चले जाऊँगा, ये सीट मेरी अपने आप हो जाएगी, ठीक है ना। उसने कुछ फ्रीज किया, फ्लोट किया, मतलब कुछ भी नहीं किया, ठीक है। उसको सीट अलॉट हो गई थी, उसको सीट नहीं चाहिए थी, मतलब उससे अच्छी वाली प्रेफरेंस वाली चाहिए थी, तो उसने सोचा कि भैया कुछ भी नहीं करता हूँ मैं, ठीक है। तो हुआ क्या कि अगर आप कुछ भी, आपको सीट अलॉट हो गई है, ठीक है, भले आपको लेनी है नहीं लेनी है, अगर आपको फर्दर राउंड में पार्टिसिपेट करना है भले फ्लोट पे डाल दो ना, क्या दिक्कत है, लेकिन अगर आपको सीट अलॉट हुई है और आप कुछ भी नहीं करते हो तो आपकी सीट कैंसिल हो जाएगी, तो ध्यान से थोड़ा सा, ठीक है। अरे अभी फर्स्ट राउंड है यार, फर्स्ट राउंड में थोड़ा कट ऑफ ऊपर जाता है, जैसे जैसे बच्चे विड्रॉ करना शुरू करते हैं ना, ठीक है, क्योंकि क्या होता है ना, देखो तो मैं एक चीज़ बताता हूँ, जैसे कुछ क्या होता है कि अगर मेंस की बात करें अपन, एनआईटी बात करें, कुछ आ, कुछ स्टूडेंट ना एनआईटी में भी सीट फंसा देते हैं, और जो अपना स्टेट गवर्नमेंट है वहाँ पर, जैसे एमपी के स्टूडेंट ही ले लो, तो एमपी के स्टूडेंट जो होते हैं वो एनआईटी में भी जोसा काउंसलिंग में भी सीट फंसाते हैं और जो स्टेट गवर्नमेंट जैसे एमपीडीटी होती है वहाँ पे भी सीट फंसाते हैं। तो दोनों में से किसी एक ही कॉलेज में लेना है उनको तो, तो अगर वो एमपीडीटी में एडमिशन करा लेते तो फिर यहाँ से सीट खाली होती है, तो फिर राउंड वन का कट ऑफ इसलिए थोड़ा ऊपर चले जाता है, ठीक है। तो कोई घबराने की बात नहीं, अगर अपने को राउंड में कोई अपनी मनचाही सीट अलॉट नहीं हुई, राउंड सिक्स तक जाओ, पूरा गेम खेलो ना, क्या दिक्कत है। और बेस्ट ऑफ लक, ठीक है। I hope सभी को बढ़िया बढ़िया उनके मनचाहे कॉलेज मिल जाए, और ऐसे ही कुछ अपडेट आता रहेगा तो मैं आपको बताते रहूँगा, ठीक है, गाइड करते रहूँगा आपको। Okay, bye bye bye.